नमस्कार दोस्तों, Aao Dekhe -Jane में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न है, भारत में कुल कितने bank हैं? दोस्तों, हमारे देश में, भारत देश में काफ़ी सारे bank हैं। जैसे हम आपको उन्हीं बैंकों के बारे में बता रहे हैं। केंद्रीय bank, सेंट्रल bank, भारत में यह एक ही ऐसा bank है जिसका नाम है Bharatiya regarva bank. ये वो bank है जो भारत के सभी बैंकों को नियंत्रित करता है। बैंकों को रुपए देने और छापने का काम भी यही करता है। दोस्तों, वर्तमान समय में देखें तो भारत में राष्ट्रीयकृत, सार्वजनिक और प्राइवेट को मिलाकर कुल 28 से भी अधिक bank हैं। लेकिन यदि अनुसूचित शहरी सहकारी बैंकों और विदेशी बैंकों को भी जोड़ दिया जाए तो इनकी कुल संख्या 100 से भी अधिक है, यानी टोटल 117 है। और दोस्तों, जिसमें है एक केंद्रीय bank, सार्वजनिक bank जिसके अंदर 21 bank आते हैं, private bank में 7 और सहकारी bank में 59 यानी कि उनसठ है। विदेशी बैंकों को जोड़ा जाए तो 29 यानी कि 29 है। तो टोटल मिलाकर 117 bank हुए। धन्यवाद।